हेलो गाईज, वेलकम टो कोडवीत जया तो आज हम देखेंगे हाव टो क्रियेट रिपोजिटरी अन बीडबकेट तो सिंपली हम हमारे बीडबकेट के वर्क स्पेस में आ चुके हैं और हम प्रोजेक्ट में जाएंगे अब जिस भी प्रोजेक्ट में हमें रिपोजिटरी क्रियेट करना हैं उस प्रोजेक्ट के अंदर जाना पड़ेगा हम फ्लर्टर प्रोजेक्ट के अंदर आ गए हैं और उस प्रोजेक्ट में आप देख सकते हैं ये दो रिपोजिटरी क्रियेट हैं employee or portfolio flutter तो हम simply यहाँ पर जाएंगे new repository create के लिए यहाँ से हम repository पर click करेंगे create करने के बाद अब हम देख सकते हैं यहाँ पर project select करना है हमें तो हम simply flutter project में करेंगे जिस भी project में आपको save करना है आपका repository उसके अंदर जाना होगा और यहाँ पर हमें repository name देना है हम देते हैं name news app अब यहाँ पर देख सकते हूँ आपकी access level आपको private रखना है repository तो private रख सकते हैं और public करना है तो यहाँ पर simply un-tick करना है तो simply यहाँ पर जाके create repository करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर हम news app repository के अंदर आ गए है हमारा repository create हो चुका है हम फिर से चेक करेंगे कि वहाँ पर है क्या फ्रटर प्रोजेक्ट के अंदर आप देख सकते हैं पहले यह दो थे employee और portfolio अब हमारा news app का repository create हो चुका है अब यह blue q दिख रहा है क्योंकि यह android के है और यह हमने simply एसे ही लिया है यह repository ok guys thank you